बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव के बेटे और बिहार सरकार के वन एवं पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव के साथ वाराणसी के एक होटल में बदसलूकी। बुकिंग का समय खत्म होने पर होटल प्रबंधन ने आधी रात में तेज प्रताप यादव से खाली कराया कमरा। कमरे में सामान निकालकर होटल के रिसेप्शन पर रखा गया, जिसकी शिकायत तेज प्रताप यादव ने वाराणसी पुलिस से करते हुए होटल प्रबंधन के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने के लिए दी तहरीर। तेज प्रताप यादव शुक्रवार को वाराणसी दौरे पर पहुंचे थे, जहां वे कैंटोनमेंट स्थित अकाडिया होटल में रुके थे, जहां उनके साथ यह हादसा हुआ। जांच में जुटी पुलिस। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने अपने आवास पर दी इफ्तार पार्टी। Tejashwi Yadav समेत बिहार के कई मंत्री हुए शामिल। वहीं इफ्तार पार्टी को लेकर शुरू हुई सियासत। BJP प्रवक्ता निखिल आनंद ने कहा, Nitish Kumar को Ram Navami शोभा यात्रा निकालना कबूल नहीं, लेकिन इफ्तार को लेकर मौलाना टोपी पहनना कबूल है। ये दर्शाता है कि मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री बिहार में तुष्टिकरण की राजनीति कर रहे हैं। वहीं विपक्ष की आपत्ति पर बोले सीएम नीतीश, आजकल विपक्ष की आदत हो गई है बिना बात का बोलने की।
देखिए, आजकल उन लोगों की आदत हो गई है बिना मतलब की बात करना। अरे आप उन्हीं से पूछ लीजिए कि इसके पहले आप कैसे थे, तो पता चल जाएगा। ये सब एकदम ऐसे ही है।
चिराग पासवान के नेतृत्व में की गई राजधानी पटना में लोजपा रामविलास गुट की समीक्षा बैठक, विभिन्न प्रकोष्ठ के अध्यक्ष हुए शामिल। इस दौरान चिराग पासवान ने कहा, लोकसभा के 40 सीट और विधानसभा के 243 सीटों पर हम लोग अभी से जोरदार तैयारी कर रहे हैं। जो लोजपा रामविलास गुट में बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट के मिशन से शामिल होना चाहते हैं, उनकी सदस्यता भी ग्रहण की जाएगी।
हम लोग चालीसों सीटों पर अपनी इतनी मजबूत तैयारी कर रहे हैं और 243 विधानसभा पर हम लोग अपनी मजबूत तैयारी कर रहे हैं। इसको Breaking News के तौर पर आप लोग चलाएंगे।
झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के असामयिक निधन के कारण 60-40 नियोजन नीति को लेकर छात्रों ने 8 अप्रैल को सीएम आवास घेरने का फैसला बदला। छात्रों ने नई तिथि की घोषणा करते हुए बताया कि आगामी 17 अप्रैल को मुख्यमंत्री आवास का घेराव करेंगे, 18 अप्रैल को मशाल जुलूस निकालेंगे और 19 अप्रैल को पूरा झारखंड बंद रहेगा। ये जानकारी छात्रों ने खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। दरअसल छात्रों का कहना है कि झारखंड के हर शख्स ने जगन्नाथ महतो को किसी न किसी रूप में खोया है। वहीं जगन्नाथ महतो को छात्रों ने दी भावपूर्ण श्रद्धांजलि। बिहार के रोहतास जिले में कोरोना ने दी दस्तक। दो छात्रों समेत तीन लोग मिले corona positive. Civil surgeon doctor K N Tiwari ने बताया कि जेएनएम के दो छात्रा समेत सासाराम के रहने वाले एक सत्तर वर्षीय बुजुर्ग की जांच रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई है, जिनमें मामूली लक्षण दिखाई दे रहे हैं। सभी मरीजों को किया गया होम आइसोलेट। वहीं एक साथ तीन मामले सामने आने पर जिला स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से सक्रिय हो गया है और कोविड नाइन्टीन जांच में तेजी लाने के निर्देश जारी कर दिए गए हैं। हालांकि राहत की बात यह है कि अभी तक सभी संक्रमित मरीजों में कोविड के मामूली लक्षण ही दिखाई दिए हैं, जिन्हें होम आइसोलेशन में रहने की सलाह दी गई है। फिल्म अभिनेता और दिल्ली के भाजपा सांसद मनोज तिवारी अपने एक दिवसीय निजी कार्यक्रम के तहत शुक्रवार की शाम पहुंचे बक्सर, जहां उन्होंने बिहार और दिल्ली सरकार पर जमकर साधा निशाना। कहा, बिहार में 2024 में मोदी के नेतृत्व में जनता प्रचंड बहुमत देगी। नीतीश जी को इस वक्त याददाश्त की दिक्कत हो रही है। नीतीश जी अति महत्वाकांक्षा में अपनी जमीन खो चुके हैं, इसका एहसास उन पर 2024 और 25 में होगा। वहीं आकांक्षा दुबे मामले पर मनोज तिवारी ने कहा, ये घटना बड़ी दुखद है, आकांक्षा दुबे को न्याय मिलेगा, जो दोषी होगा वो बिल्कुल नहीं बच पाएगा।
कि 2024 में बिहार बहुत प्रचंड रूप से नरेंद्र मोदी जी के समर्थन दी और एकरा पीछे नरेंद्र मोदी जी के काम बा। मुझे लगता है नीतीश जी को ना अब शायद याददाश्त की भी दिक्कत है, तो नीतीश जी अपनी एक अति महत्वाकांक्षा में जमीन खो चुके हैं और इसका एहसास उनको 2024 में भी होगा, 2025 में।
राजधानी रांची में सरना झंडे के अपमान से तनाव। शहर में शनिवार की सुबह से झारखंड पाहन महासंघ समेत विभिन्न आदिवासी संगठन और सरना समिति के सदस्य सरना झंडा उखाड़ने और जलाने के विरोध में टायर जलाकर किया विरोध प्रदर्शन। हर इलाके में भारी संख्या में पुलिस फोर्स को किया गया तैनात। दोषियों को जल्द से जल्द गिरफ्तार करने की मांग। लोक गायिका नेहा सिंह राठौड़ ने गाया बिहार में काबा सीजन टू गाना। लोकगीत के द्वारा बिहार सरकार पर साधा जमकर निशाना। गीत में गाई Ram Navami के जुलूस में पत्थरबाजी जारी बा। चाचा भतीजा के चक्की में पीस रहल बिहार बा, बिहार में काबा। झारखंड चित्रपट संघ मई में राजधानी रांची में एक सिनेमा प्रतियोगिता का आयोजन करने जा रहा है। इस प्रतियोगिता में झारखंड की क्षेत्रीय भाषाओं की लघु और सामान्य फिल्मों को प्रदर्शित किया जाएगा। झारखंड चित्रपट संघ का मानना है कि सिनेमा के क्षेत्र में रोजगार की बड़ी संभावना है, लेकिन लोगों को इसकी जानकारी काफी कम है। रांची में आयोजित क्षेत्रीय सिनेमा प्रतियोगिता में उन्हें तरह तरह की फिल्में देखकर फिल्मों की बारीकियां समझेंगे। इसके अलावा अगर उनकी फिल्में चयनित होती हैं तो उन्हें इनाम में दो लाख रुपए भी मिलेंगे। बर्न कैलोरीज नॉट फ्यूल का संदेश देकर पैदल ही भारत यात्रा पर निकले यूपी के फर्रुखाबाद और छत्तीसगढ़ के बलौदा बाजार के अजितेश शर्मा और सौरभ देवांगन। दोनों ने बताया कि अब तक वे दस राज्यों की यात्रा पैदल पूरी कर चुके हैं। बिहार का दौरा उनके लिए ग्यारहवां राज्य है। दोनों युवकों ने कहा कि हमें भागलपुर आकर बहुत खुशी हुई है। छोटी छोटी डेस्टिनेशन पर आप पैदल ही जा सकते हैं, इससे आपका हेल्थ अच्छा रहेगा। अभी सत्रह राज्यों का सफर बाकी है। दोनों ने सात अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस से इस पैदल यात्रा की शुरुआत की थी।